इस वीडियो में हम बात करेंगे fortification और fortified foods के बारे में आम तोर पर consume किये जाने वाले खाने में जब हम important vitamins और minerals का addition करते हैं तो इसे हम food fortification कहते हैं इंडिया में 5 तरह के food products को fortify किया जाता है wheat flour, rice, salt, milk और edible oil जब भी आप इन 5 प्रोड़क्स में से कोई भी प्रोड़क्स खरी दें तो उसकी packaging पर plus F का logo देखना ना भोलें ये plus F का logo बताता है कि इस food product में fortification किया गया है हमारी body में रोज कुछ micronutrients की जरूरत होती है और ये fortified food products उस जरूरत को पूरा करते हैं Fortified food products, normal food products जैसे ही दिखते हैं, टेस्ट करते हैं और स्मेल करते हैं Fortified foods को खाने के लिए आपको अपनी डाइट में कोई चेंज नहीं लाना पड़ता और fortification से product की shelf life पर भी कोई फर्क नहीं पड़ता तो इस वीडियो में हमने बात करी fortification और fortified foods के बारे में आईए एक बार फिर से देखते हैं कि आज हमने क्या क्या सीखा आम तोर पर consume किये जाने वाले खाने में जब हम important vitamins और minerals का addition करते हैं तो इसे हम food fortification कहते हैं इंडिया में पांच तरह के food products को fortify किया जाता है जब भी आप इन पांचों में से कोई भी food product लें तो plus F का logo देखना ना भूले हमारी body में रोज कुछ micronutrients की कमी होती है और ये fortified foods उस जरूरत को पूरा करते हैं fortified food products normal या regular food products जैसे ही दिखते हैं taste और smell करते हैं fortified foods को खाने के लिए आपको अपनी diet में कोई change नहीं लाना पड़ता और fortification से product की shelf life वर कोई effect नहीं पड़ता